हेलो फ्रेंद्स, वेलकम तो सॉटेज स्टोरीज, आज की हमारी रेसिपी है कढ़ाई पनीर, जिसे हम बना रहे हैं एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में, तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं, कढ़ाई पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए 2 सुगराम पनीर आधा कप कटे हुए टमाटर तीन चोथाई कप कटे हुए प्याज आधा कप कटी हुए शिमला मिर्च इसके लिए हम कुछ साबूत मसाले ले रहे हैं, जैसे तेज़ पत्ता, साबूत धनिया, जीरा, कश्मीरी लाल मिर्च, दाल चिनी, लॉंग और हरी लाची नमक हम स्वादन उसार लेंगे, एक छोटा चमच हल्ली पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी एक छोटा चमच यहाँ पे हम कश्मीरी लाल मेर्च यूज़ करेंगे क्श्मीरी लाल मेर्च खाने में ज़्यादा दिखी नहीं होती और इसका बहुत ही सुन्दर कलर आता है एक चोथाई छोटा चमच हम कसूरी मेती लेंगे एक एक बड़ा चमच अद्रक और लह सुन लेंगे आता चोटा चमच गरम मसाला और दो बड़े चमच मलाई कड़ाई पनीर बनाने के लिए हम पहले स्पाइस मिक्स तैयार करेंगे जिसके लिए हम सारे साबुत मसालों को ग्राई रोस्ट करेंगे हम इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक इसका कलर चैंज होने लगे और इसमें से अच्छी ती खुश्बू आने लगे मसालों को रोस्ट करने के बाद हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालके इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे स्पाइस मिक्स तयार करने के बाद हम एक अड़ाई में घी या तेल गरम करेंगे अब इसमें साबूत कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे आधे प्यास डालेंगे जोब हमने इनिशिली प्यास लिए हैं अभी उसमें से आधे प्यास ही हमें यूज़ करने है अध्रा खोर लहसुन डालेंगे टमाटर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा फाने मिला के इसको कवर करके 6-8 मिनट तक पकाएंगे 6-8 मिनट के बाद हम देखेंगे कि इसमें प्यास ओ टमाटर जो है वो एकडम सॉफ्ट हो गए हैं अब हम इसे मिक्सर जार में डालके इसकी एक स्मूज पेस्ट तयार कर लेंगे इधर हम एक कड़ाई में तेल गरम करेंगे हमें यहाँ पर तेल एकडम हाई टेम्टरेचर पे चाहिए मतलब एकडम खोलता हुआ तेल हमें चाहिए अब हम इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे पनेर डालेंगे शिमला मिर्च डालेंगे प्यास डालेंगे और इसको हाई टेम्परेचर पे कुछ देर के लिए पकाएंगे हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा पनीर गोल्डन तर्ड ना होने लगे अब हम इसमें स्पाइस मिक्स मिलाएंगे जो हमने पहले से रेडी करके रखा है नमक मिलाएंगे हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते वे थोड़ा सा पकाएंगे अब हम इसमें कसूरी मेथी मिलाएंगे और जो प्यास टमाटर का पेस्ट हमने तयार करके रखा है वो मिलाएंगे उसके बाद हम इसमें मलाई मिलाके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ देर तक पकाएंगे अब हम इसमें गरम मसाला मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके कुछ देर तक और पकाएंगे कुछ देर पकाने के बाद हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे हमारा कडाई बनी रेडी है सर्व करने के लिए आप इसे रोटी, पूरी, नान, किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दे से सब्सक्राइब करें और पास में बनी हुई बैल आइकन को प्रेस करें जल्दी मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तिल देन, बाई बाई, सी यू सून